Stanford University के एक रिसर्च में पाया गया है कि पिछले डेकेड यानी दस सालों में हर साठ मिनट यानी हर एक घंटे में अंठावन मिनट लोग सिर्फ अपने फ्यूचर या अपने पास्ट के बारे में सोचते रहते हैं। मेरा फ्यूचर कैसा होगा, मेरा आने वाला घर कैसा होगा, मैं कैसे रहूँगा, मैं कहाँ जाऊँगा, क्या करूँगा, क्या नहीं करूँगा, कौन सा काम करूँगा, कल ऑफिस में क्या होगा, क्या नहीं होगा, मेरा बॉस मेरे साथ कैसा ट्रीट करेगा, मैं जो एग्ज़ाम दिया हूँ उसमें मैं मेरा परफॉर्मेंस कैसा होगा, मेरा रिजल्ट कैसा होगा, मैंने जो गाड़ी ली है वो कैसा रहेगा, क्या होगा, क्या नहीं होगा। मतलब सी ये सारी चीज़ें हो रही हैं। और पास्ट के बारे में कि मैं उस दिन अच्छे से नहीं बोल पाया था, मैं स्टेज पे गया था, अच्छे से नहीं बोल पाया था, मेरा उस दिन परफॉर्मेंस ख़राब था, मेरा एग्ज़ाम ख़राब चले गया, मेरा जो पाँच साल है वो ख़राब चले गया, मेरी ज़िंदगी बर्बाद हो गई। तो ये सब बातें होती रहती हैं इंसानों के दिमाग में हर साठ मिनट में अंठावन मिनट में। कैन यू इमेजिन? यानी कि हर एक घंटे में सिर्फ इंसान दो ही मिनट प्रेजेंट मोमेंट में रहता है। ये इंसानों के लिए बहुत ही ज़्यादा बड़ी ट्रेजेडी है। और सबसे बड़ी ट्रेजेडी ये है कि लोग उस चीज़ को कंट्रोल करना चाहते हैं जो उसके हाथ में नहीं है। सबसे भयंकर बीमारी ये है। और सबसे बड़ी जो ख़राब डिज़ायर है, जो सबसे बड़ी ख़राब चाहत है, वो ये है कि हम उस चीज़ों को कंट्रोल करना चाहते हैं जो हमारे कंट्रोल में है ही नहीं। हमारे कंट्रोल में क्या नहीं है? फ्यूचर, पास्ट, ये सब हमारे कंट्रोल में नहीं है। हाँ, फ्यूचर हमारे कंट्रोल में हो सकता है उस वक्त तक जब तक कि हम अपने प्रेजेंट मोमेंट को ठीक करें, और हमारा पास्ट भी उसी तरह ठीक हो सकता है अगर हम लोग अपने प्रेजेंट मोमेंट में अच्छे से जिएं और हमारे हमारा जो प्रेजेंट मोमेंट है हम उसको अच्छे से कंट्रोल करें, हम उसको अच्छे से यूटिलाइज़ करें। सो, बड़ा क्वेश्चन ये आता है कि प्रेजेंट मोमेंट में आखिर रहा कैसे जाए, आखिर जागरूक कैसे रहा जाए, अवेयरनेस कैसे रहा जाए कि हम इस वक्त प्रेजेंट मोमेंट में हैं या फिर अपने पास्ट में हैं। मुझे तो दो ही सिंपल चीज़ें आती हैं जब भी अवेयरनेस की बात आती है, जब भी जागरूकता की बात आती है और जब भी प्रेजेंट मोमेंट की बात आती है। वैसे बहुत सारे टेक्निक्स हैं, आप देख सकते हो, लेकिन मैं दो ही चीज़ों को अप्लाई करता हूँ। नंबर एक मेडिटेशन और नंबर दूसरा जर्नलिंग। मेडिटेशन को अक्सर लोग मजाक में ले लेते हैं, सोचते हैं कि मेडिटेशन ऐसा इतना कोई ख़ास काम नहीं करता, इतना कोई इफ़ेक्टिव नहीं है। But meditation is very very effective. जब आप अपने थॉट्स को ऑब्जर्व करते हो आंखें बंद करके, तब आपको पता लगता है कि आखिर मेरे दिमाग में क्या चल रहा है, क्या-क्या बातें हो रही है, क्या-क्या सुझाव दे रहा है और कहाँ-कहाँ से कैसा-कैसा थॉट्स मेरा माइंड ला रहा है। ये सब आप मेडिटेशन में सीख सकते हो। और दूसरा जर्नलिंग, पेन और पेपर लो और अपने माइंड में जो भी ख्यालात आते हैं उसको लिखो। वन ऑफ द बेस्ट और इफ़ेक्टिव टूल है कि आप अपने थॉट्स को कैसे ऑब्जर्व करते हो, आपकी थिंकिंग पैटर्न कैसी है, आप कैसा सोचते हो।
क्या आप एक क्लियर थिंकर हो या आप एक अनक्लियर थिंकर हो? आप लिखो, आप जर्नलिंग करो और आप धीरे धीरे देखोगे कि आप एक क्लियर और आपके थॉट्स एकदम क्लैरिटी में बदल जाएगी और आपको हर चीज़ क्रिस्टल क्लियर लगेगा, just because of journaling. So मैं तो यही फॉलो करता हूँ। I suggest you guys also can do these two things. With that note, thank you so much.